Hello friends, welcome to my channel NAYI RAFTAAR। Friends, last time जब हमने pc build का वीडियो बनाया था तो आपके बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि सर हम एक स्टूडेंट हैं और हमारा बजट ट्वेंटी थाउजेंड है, तो आप उसमें एक pc build करवा दीजिए। और भी comment आए कि सर हमको बीस हज़ार में ही pc build करना है। तो चलिए आज के वीडियो में हम ट्वेंटी थाउजेंड में एक pc build करते हैं और ट्वेंटी थाउजेंड में ऐसा वैसा पीसी नहीं, एक प्रॉपर प्रॉपर pc build करेंगे जिसमें आपके जनरल सारे वर्क हो जाएंगे, कहीं आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। देखिए यहाँ पर हमने ट्वेंटी थाउजेंड का pc build कर रहे हैं, तो इसमें आप हाई एंड Gaming या फिर हाई एंड एडिटिंग ऐसा काम तो आप उसमें नहीं कर पाएंगे, बट जनरल आपके जितने भी काम होते हैं, जैसे आप वेब ब्राउजिंग वगैरह करते हैं या फिर आप एक स्टूडेंट हैं या आप ऑफिस का वर्क करते हैं या एम एस ऑफिस का आपको काम करना है, हल्का फुल्का कोडिंग वगैरह का काम है, प्रोग्रामिंग आप करते हैं, सारे काम आराम से हो जाएंगे। अगर आपका कोई शॉप है वहाँ पर आपको इस सिस्टम को रखना है तो बिल्कुल आराम से रख सकते हैं। तो चलिए फिर अपना पीसी को बिल्ड करते हैं। तो सबसे पहले जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आता है कि सीपीयू, कि यहाँ पर हम सीपीयू कौन सा लेंगे। तो यहाँ पर हम जो सीपीयू ले रहे हैं वो आएगा एएमडी की तरफ से, वो है आपका एएमडी का एथलॉन थ्री थाउजेंड जी। बहुत अच्छा सीपीयू है, आराम से जनरल वर्क का बिल्कुल काम हो जाएगा, कहीं भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। स्पेसिफिकेशन की बात करें तो दो कोर चार थ्रेड के साथ ही आता है। क्लॉक स्पीड आपका थ्री पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़ का आता है। इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स में वेगा थ्री का दिया हुआ है। टीडीपी आपका सिक्सटी फाइव वॉट का है। प्राइस की बात करें तो ये अभी के डेट में सिक्सटी एट हंड्रेड के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा, मतलब सिक्सटी सेवन, सिक्सटी एट हंड्रेड में बिल्कुल मिल जाएगा। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ कि जो भी प्राइस मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ आप उसको नीचे डिस्क्रिप्शन में तो चेक करिए ही करिए, वहाँ पर इसका लिंक आपको मिल जाएगा। पर आप कहीं और वेबसाइट में भी देख सकते हैं, आप ऑफलाइन भी देख सकते हैं। जहाँ पर आपको इसका प्राइस सबसे अच्छा मिले आप वहीं से बाई कीजिएगा, तभी आपका प्रॉपर एक पीसी बनेगा एक अच्छे बजट में। तो ये सीपीयू हो गया हमारा आज के पीसी के लिए, जो कि बहुत शानदार सीपीयू है। अब बात करते हैं हम मदरबोर्ड का कि अब इसके साथ हम मदरबोर्ड कौन सा लेंगे। तो इसके साथ जो हम मदरबोर्ड ले रहे हैं वो आ रहा है गैलेक्स की तरफ से, Galax A three twenty M motherboard, A M four socket के साथ आता है। दो U S B three point four, three point one port इसमें आपको दिया हुआ है, एच डी एम आई और डिस्प्ले पोर्ट दिया हुआ है, दो रैम का स्लॉट दिया हुआ है जिसको आप बत्तीस जी बी तक डी डी आर फोर रैम लगा सकते हैं। तो बहुत अच्छा मदरबोर्ड है, आप इसको आराम से यहाँ पर कंसीडर कर सकते हैं, ईजिली इसको ले सकते हैं। प्राइस की बात करें तो ये थर्टी वन हंड्रेड के आसपास का प्राइस का अभी यहाँ पर आ रहा है। तो यहाँ पर हमारा सीपीयू और मदरबोर्ड ये तो हो गया। अब बात कर लेते हैं हम रैम की कि यहाँ पर हम रैम कौन सा लेंगे। तो रैम जो यहाँ पर हम ले रहे हैं वो आठ जी बी का रैम ले रहे हैं, क्योंकि देखिए सोलह जी बी का हमारे यहाँ पर बजट नहीं है और चार जी बी का सेंस नहीं है। चार जी बी का रैम में आजकल कुछ होता नहीं, आठ जी बी का रैम में बहुत अच्छा आपको परफॉर्मेंस मिलेगा। और जो आठ जी बी का रैम यहाँ पर हम ले रहे हैं वो रैम आता है आपका क्रूशियल की तरफ से, क्रूशियल बेसिक एट जी बी का डी डी आर फोर रैम है, टू ट्रिपल सिक्स मेगाहर्ट्ज़ को सपोर्ट करता है। प्राइस की बात करें तो थर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास ही आपको देखने को मिल जाएगा, कभी थर्टी टू, कभी थर्टी थ्री, कभी थर्टी फोर, इसी प्राइस रेंज में मिलता रहता है, आपको आराम से यहाँ पर ये मिल जाएगा।
अब बात कर लेते हैं हम स्टोरेज की। तो यहाँ पर मैंने एसएसडी लगा के रखा है, बट बट ऑब्वियसली बात है कि बीस हज़ार के कंप्यूटर में हमको एसएसडी लगाना है तो स्टोरेज थोड़ा तो कम हो जाएगा। तो अगर आपको कोई ऐसा काम है जहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा स्टोरेज की ज़रूरत है तो फिर आप एचडीडी लगा सकते हैं। यहाँ पर मैं एसएसडी लगा रहा हूँ। और अगर आपका बजट दो तीन हज़ार रुपये आप एक्सटेंड कर सकते हैं तो आप इसका कॉम्बो लगा लीजिए, एचडीडी भी लगा लीजिए और एसएसडी भी लगा लीजिए, ताकि आपको स्टोरेज भी मिल जाए और परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा हो। पर यहाँ पर मैं यहाँ एसएसडी लगा रहा हूँ, तो जो एसएसडी यहाँ पर हम लगा रहे हैं वो आएगा डब्ल्यू डी ग्रीन की तरफ से M dot two S S D दो सौ चालीस जी बी का। इसका अगर प्राइस की बात करेंगे तो ये रफली थर्टी सिक्स हंड्रेड के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा। बात कर लेते हैं हम पावर सप्लाई यानी पीएसयू यहाँ पर कौन सा लेंगे। तो देखिए पीएसयू जो होता है हमारा बहुत मेन कंपोनेंट होता है, क्योंकि ये अगर प्रॉपर आप सेलेक्ट नहीं करेंगे तो आपके बहुत सारे पार्ट्स को ये डैमेज कर सकता है। तो कभी भी पीएसयू जब आप लेंगे, पावर सप्लाई जब लेंगे तो बहुत सोच समझ के लीजिएगा। तो यहाँ पर जो हम पीएसयू ले रहे हैं वो एंट की तरफ से आता है, एंट स्पोर्ट वी एस फाइव हंड्रेड, पाँच सौ वाट का ये आपका पीएसयू है। आराम से फ्यूचरिस्टिक है, आगे भी इसमें बिल्कुल काम हो सकता है। प्राइस की बात करें तो रफली ये टू थाउजेंड का है। एग्जैक्ट बताऊं तो अभी वन नाइन नाइन जीरो यानी उन्नीस सौ नब्बे रुपये का आपको दिखा रहा है। तो दो हज़ार के आसपास में ये आराम से आपको मिल जाएगा। और ये पावर सप्लाई बहुत अच्छा है, पाँच सौ वाट के साथ आता है, आप बिल्कुल इसको कंसिडर कर सकते हैं। अब लास्ट में आ जाएगा हमारा कैबिनेट। तो देखिए कैबिनेट सब्जेक्टिव होता है, जैसे हम पहले भी वीडियो में बताया। अगर आपको बहुत ज़्यादा ट्रेंडी Gaming टाइप का आपको कैबिनेट चाहिए तो फिर वो ढाई तीन चार हज़ार रुपये का आएगा। अगर आपको नॉर्मल टाइप का कैबिनेट चाहिए तो हज़ार बारह सौ रुपये में मिल जाएगा। ऑफलाइन ट्राई कीजिए तो हज़ार रुपये में तो ईजिली आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम उसका प्राइस रख लेते हैं मान लीजिए हज़ार से बारह सौ रुपये के आसपास, तो आप उस हिसाब से कैबिनेट यहाँ पर ले सकते हैं। अब आप सारे कंपोनेंट का प्राइस को आप ऐड करेंगे तो देखेंगे आपको ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास ही भी बना है। हो सकता है कि थोड़ा बहुत दस बीस पच्चीस रुपये आपका कम ही बने, मतलब ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर ही हम ये बढ़िया पीसी बिल्ड कर लिए जिसमें आपको बहुत अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा और कहीं आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा जिस प्राइस पॉइंट में हम इस पीसी को बना रहे हैं। तो बस यही था आपके वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे एक लाइक कर दीजिएगा और भी आपका कोई क्वेश्चन या comment हो तो बिल्कुल comment कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। Take care.